हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका study smart studio में। आज हम modern history में यूरोपीय कंपनी के आगमन के बारे में पढ़ेंगे। इस टॉपिक को हम तीन भाग में डिवाइड करके पढ़ेंगे। आज इस वीडियो में हम पुर्तगालियों के आगमन से संबंधित टॉप थर्टी प्लस एमसीक्यू को कवर करेंगे। तो चलते हैं सेशन की ओर। पहला प्रश्न है, भारत की तरफ आने वाले समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी? वास्को डी गामा ने। वास्को डी गामा ने चौदह ईस्वी में भारत आने वाले समुद्री मार्ग की खोज की थी। नेक्स्ट, वास्को डी गामा किस वर्ष भारत आया था? वास्को डी गामा चौदह ईस्वी में भारत आया था और जिस रास्ते से वास्को डी गामा भारत आया था उस रास्ते को केप ऑफ गुड्स रूट भी कहा जाता है, Cape of Goods route. Next है, भारत की तरफ आने वाले समुद्री मार्ग की खोज का श्रेय किसे जाता है? पुर्तगालियों को। वास्को डी गामा एक पुर्तगाल यात्री था, इस कारण भारत की तरफ आने वाले समुद्री मार्ग की खोज का श्रेय पुर्तगालियों को जाता है। नेक्स्ट है, पहली बार भारत आते समय वास्को डी गामा की सहायता किस भारतीय व्यापारी ने की थी? गुजरात व्यापारी अब्दुल मसीद ने। इसकी सहायता से वास्को डी गामा भारत आया था। नेक्स्ट है, वास्को डी गामा पश्चिमी तट पर भारत के किस बंदरगाह पर उतरा था? यह कालीकट बंदरगाह पर उतरा था। कालीकट में भी कप्प कराबू नामक स्थान पर, कालीकट में कप्प कराबू नामक स्थान पर वास्को डी गामा उतरा था। और कालीकट कहाँ है? कालीकट केरल में स्थित है। नेक्स्ट है, वास्को डी गामा पुर्तगाल के किस शासक के प्रतिनिधि के रूप में भारत आया था? प्रिंस हेनरी। प्रिंस हेनरी के प्रतिनिधि के रूप में यह भारत आया था। प्रिंस हेनरी को द नेविगेटर भी कहा जाता है। द नेविगेटर की उपाधि किसे दी जाती है? प्रिंस हेनरी को। प्रिंस हेनरी का अन्य नाम डॉन हेनरी भी है। नेक्स्ट है, वास्को डी गामा के बाद भारत आने वाला दूसरा पुर्तगाल यात्री कौन था? यह था Pedro Alvares Cabral. Vasco da Gama चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में भारत आया था। इसके बाद पंद्रह सौ ईस्वी में पेड्रो अल्वारेज कैब्राल भारत आया था। नेक्स्ट है, पुर्तगालियों ने भारत में सर्वप्रथम फैक्ट्री या व्यापारिक कोठी कहाँ लगाई थी? कोचिन में। कोचिन में 1503 और कुन्नूर में 1505 ईस्वी में सर्वप्रथम पुर्तगालियों ने फैक्ट्री लगाई थी।
नेक्स्ट है, पुर्तगालियों ने भारत में अपना पहला गवर्नर किसे नियुक्त किया था? फ्रांसिस्को डी अल्मीडा को। फ्रांसिस्को डी अल्मीडा को 1505 में गवर्नर नियुक्त किया था। इसका कार्यकाल 1505 से 1509 ईस्वी तक था। नेक्स्ट है, किस पुर्तगाली गवर्नर द्वारा शांत जल की नीति शुरू की गई थी या ब्लू वाटर पॉलिसी शुरू की गई थी? फ्रांसिस्को डी अल्मीडा द्वारा। इसका कार्यकाल 1505 से 1509 ईस्वी तक था और यह पहला पुर्तगाली गवर्नर था। नेक्स्ट है, भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? अल्फांसो डी अल्बुकर्क को। अल्फांसो डी अल्बुकर्क को पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। इसका कार्यकाल 1509 से 1515 ईस्वी तक था। नेक्स्ट है, पुर्तगालियों ने 1510 ईस्वी में बीजापुर के किस शासक से गोवा को छीन लिया था? यूसुफ आदिल शाह से। बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से 1510 ईस्वी में गोवा को छीन लिया था। नेक्स्ट है, किस पुर्तगाली गवर्नर को राजा राममोहन राय का पूर्वगामी कहा जाता है? अल्फांसो डी अल्बुकर्क को, क्योंकि इसने भारत में सती प्रथा को रोकने का प्रयास किया था। नेक्स्ट है, किस पुर्तगाली गवर्नर ने 1511 और 1515 ईस्वी में क्रमशः मक्का और होर्मुज बंदरगाह जीता था? राइट आंसर है डी, अल्फांसो डी अल्बुकर्क ने। और अल्फांसो डी अल्बुकर्क ने 1510 ईस्वी में बीजापुर के शासक यू, यूसुफ आदिल शाह से गोवा भी जीता था। नेक्स्ट है, किस पुर्तगाली गवर्नर की समाधि भारत में स्थित है? वास्को डी गामा की। वास्को डी गामा गवर्नर के रूप में 1524 ईस्वी में भारत आया था, लेकिन उसकी मृत्यु भारत में हो जाती है और इसकी समाधि कहाँ है? कोचिन में। नेक्स्ट है, 1530 में किस पुर्तगाली गवर्नर द्वारा शासन का मुख्यालय कोचीन से गोवा में स्थापित किया था? राइट आंसर है निनो डी कुन्हा द्वारा। निनो डी कुन्हा ने पुर्तगाली शासन का मुख्यालय कोचीन से गोवा में स्थापित किया था और कब किया था? 1530 ईस्वी में। नेक्स्ट है, गुजरात का शासक बहादुर शाह किसके साथ संघर्ष में मारा गया था? पुर्तगालियों के साथ संघर्ष में मारा गया था। और इस समय गवर्नर कौन था? Nuno de Cunha. Nuno de Cunha के साथ संघर्ष में बहादुर शाह की मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट है, 1556 में पुर्तगालियों ने भारत में पहली प्रिंटिंग प्रेस का प्रचलन कहाँ शुरू किया था? गोवा में। और गोवा में ही पुर्तगालियों का व्यापारिक मुख्यालय स्थापित था।
नेक्स्ट है, 1632 में किस मुगल शासक की सिपाही सलार कासिम खान ने पुर्तगालियों से हुगली छीन लिया था? राइट आंसर है डी, शाहजहां के सिपाही सलार कासिम खान ने पुर्तगालियों से हुगली छीन लिया था। नेक्स्ट है, 1661 ईस्वी में अंग्रेजी शासक चार्ल्स द्वितीय से पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन ब्रेंगेजा का विवाह हुआ था। इसमें पुर्तगाली ने किस द्वीप को दहेज के रूप में दिया था? मुंबई द्वीप को। इसमें पुर्तगालियों ने मुंबई द्वीप को अंग्रेजों को दहेज के रूप में दिया था। नेक्स्ट है, भारत में सबसे पहले आने वाले और सबसे बाद में जाने वाले यूरोपियन कौन थे? पुर्तगाली। पुर्तगाली ही सबसे पहले भारत आए थे और सबसे बाद में भारत से जाते हैं। नेक्स्ट है, भारत में तंबाकू और मूंगफली की खेती का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया था? पुर्तगालियों द्वारा। तंबाकू और मूंगफली पुर्तगाली अमेरिका से लाए थे। नेक्स्ट है, कार्टेज अर्मीडा काफिला व्यवस्था किसके द्वारा शुरू की गई थी? पुर्तगालियों द्वारा। कार्टेज का अर्थ होता है परमिट। कार्टेज आर्मीडा काफिला व्यवस्था पुर्तगालियों द्वारा शुरू की गई थी। नेक्स्ट है, बंगाल के किस स्थान पर पुर्तगालियों ने फैक्ट्री स्थापित की थी? हुगली में। लेकिन बाद में 1632 ईस्वी में शाहजहां के सिपाही सलार कासिम खान ने हुगली पुर्तगालियों से छीन लिया था। नेक्स्ट है, भारत में पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी का मुख्यालय कहाँ था? गोवा में। नेक्स्ट, दक्षिणी पूर्वी तट पर पुर्तगालियों की एकमात्र बस्ती कौन सी थी? संत थॉमी। दक्षिण पूर्वी तट पर पुर्तगालियों की एकमात्र बस्ती संत थॉमी थी। नेक्स्ट है, निम्न में से किस वस्तु ने यूरोपियों को भारत में कारोबार के लिए प्रोत्साहित किया था? मसालों के कारण यूरोपीय भारत के साथ कारोबार के लिए प्रोत्साहित हुए थे। नेक्स्ट है, श्रीलंका में डच और पुर्तगाली उपनिवेशवाद के वंशजों को क्या कहते हैं? बुघेर। नेक्स्ट, पुर्तगालियों ने भारत में कहाँ अपनी पहली दुर्ग या किले का निर्माण करवाया था? कोचिन में। कोचिन में ही पुर्तगालियों द्वारा अपनी पहली व्यापारिक कोठी बनाई गई थी और यहीं पहले दुर्ग का निर्माण किया गया था। नेक्स्ट है, गोवा के चर्चेस और कॉन्वेंट को किसके द्वारा बनवाया गया था? पुर्तगालियों द्वारा। नेक्स्ट, किस स्मारक में सेंट फ्रांसिस जेवियर के अवशेषों को प्रतिष्ठापित किया गया है? राइट आंसर है सी, बॉम जीसस के वेसिलिका चर्च में। नेक्स्ट, किस आंदोलन ने गोवा में पुर्तगाली राज्य को समाप्त करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? गोवा मुक्ति आंदोलन ने। और गोवा को पुर्तगालियों से मुक्ति कब मिली थी? 19 दिसंबर 1961 को। नेक्स्ट है, पुर्तगालियों के बारे में कौन सा कथन सत्य है। भारत में तंबाकू और मूंगफली की खेती का प्रारंभ पुर्तगालियों ने किया था, यह सत्य है। भारत जापान व्यापार शुरू करने का श्रेय पुर्तगालियों को जाता है, यह कथन सत्य है। पुर्तगालियों ने गोथिक स्थापित कला की शुरुआत भारत में की थी, यह भी सत्य है। राइट आंसर है डी, उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। Thanks for watching. यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।